जय महाकाली मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज हम तंत्र के माध्यम से बहुत ही दुर्लभ असली ईरानी सुलेमानी हकीक माला के लेकर आए हैं। दोस्तों, आज हम संपूर्ण इसके बारे में आप लोगों को ज्ञान देंगे कि कैसे इस माला का प्रयोग तंत्र में किया जाता है और क्यों ये इस माला को बहुत दुर्लभ माना जाता है। दोस्तों, असली सुलेमानी हकीक इसकी जो माइन होती है यह ईरान माइन होती है, क्योंकि इंडिया में कभी भी भारत में पुराने समय से ही इसका प्रयोग आ, इंडियन हकीक के तौर पर किया जाता है, लेकिन इसकी कोई भी ओरिजिन माइन इंडिया में बिल्कुल नहीं होती है। दोस्तों, सुलेमानी हकीक तंत्र में बहुत विशेष माना जाता है। बहुत सारी तरह की इसमें शक्तियाँ होती हैं जो कि जीवन को उन्नति की ओर आगे पहुंचाने के लिए बहुत विशेष माना जाता है। दोस्तों, इस माला को धारण करने मात्र से ही जीवन में हर प्रकार के कष्ट कटते हैं और हर प्रकार से सुख और समृद्धि जीवन में मिलती है। दोस्तों, ये इसका असली होने का प्रमाण है। लगभग तीन सौ अंठानवे कैरेट की ये माला है। सबसे बड़ी बात यह है कि 108 दाने की एक जो माला होती है, इस माला का वजन लगभग 400 कैरेट के आसपास होना चाहिए। 350 से 400 कैरेट इसका वजन होगा तभी ये असली प्रमाणित होती है कि ये माला असली है, क्योंकि इनके जो आ, माला के जो मोती होते हैं, दाने होते हैं, इनका वजन काफ़ी ज़्यादा होता है। आज हम आपको खोलकर बताएंगे एक माला की ये माला कैसी होती है और कैसे इनका प्रयोग जीवन में किया जाता है। दोस्तों, सुलेमानी हकीक शुरू से ही तंत्र में बहुत विशेष महत्वपूर्ण माना जाता है। दोस्तों, यदि चैतन्य माला को धारण आप लोग करेंगे तो इससे हर प्रकार के कष्ट कटते हैं, जीवन में धन की वृद्धि होती है। आप देख सकते हैं कि कितनी खूबसूरत ये माला है और बहुत मजबूत इस माला को बनाया जाता है। इससे मंत्र चैंटिंग मतलब मंत्र जाप भी आप लोग कर सकते हैं या किसी भी प्रकार की sadhna में इसका प्रयोग कर सकते हैं। ये चैतन्य करके माला आप लोगों को दी जाती है जो कि बहुत ही खूबसूरत दिखती है। दोस्तों, ये काफ़ी रेयर माला होती है जो कि इसका प्रयोग जीवन में बहुत अच्छे आप लोग कर सकते हैं। इसका जो हर एक मोती, हर एक दाना जो होता है ये विशेष होता है, महत्वपूर्ण होता है, जीवन में बहुत अच्छे लाभ पहुंचाने वाला होता है। आप देख सकते हैं कि कितना खूबसूरत और कितना असली नायाब हकीक ये होता है। दोस्तों, जिन लोगों के जीवन में कष्ट चलते हैं या जिनको किसी भी प्रकार की भूत प्रेत बाधा या किसी प्रकार की स्वास्थ्य को लेकर समस्या होती है, तो ऐसी स्थिति में उस व्यक्ति को सुलेमानी हकीक धारण करना चाहिए, जिससे कि उस व्यक्ति के ऊपर से सभी नकारात्मक जो शक्तियां होती हैं ये ख़त्म होती हैं, जीवन में सुख और समृद्धि आती है, जीवन प्रगति की ओर आगे बढ़ने लगता है। दोस्तों, ये मालाएं काफ़ी महत्वपूर्ण होती हैं। सुलेमानी हकीक को कोई भी धारण कर सकता है और इस माला को भी कोई भी धारण व्यक्ति कर सकता है।
दोस्तों, इस माला को चैतन्य करके विधिवत यदि आप लोग इस्तेमाल करते हैं तो किसी भी बड़ी यक्षिणी sadhna में या किसी भी प्रकार की गुप्त जो साधनाएं आती हैं या चंडी साधनाएं होती हैं, दक्षिण मार्ग की जो साधनाएं आती हैं, वामवर्गी साधनाएं आती हैं, जिन साधनाएं आती हैं, dhan labh की साधनाएं आती हैं, उन सभी sadhna को इस माला से संपूर्ण कर सकते हैं। दोस्तों, इसको दैवीय शक्तियों से जागृत किया जाता है क्योंकि इस माला में गुण होते हैं सभी शक्तियों को अपने अंदर खींचकर समाये रखने की। दोस्तों, यदि इस माला को आप लोग धारण करते हैं तो धारण करने मात्र से ही जीवन में हर प्रकार के कष्ट कटने लगते हैं। जीवन सौभाग्य की ओर आगे बढ़ता है और जीवन में केवल सफलता ही आप लोगों को आगे देखने मिलती है। काफ़ी नायाब ये स्टोन होते हैं, काफ़ी जगह पर इसके जो आ, कॉपी जो स्टोन्स होते हैं, नकली स्टोन्स जो होते हैं वो बेचे जाते हैं, लेकिन जो असली चैतन्य शुद्ध यदि आप इसका प्रयोग करेंगे तो ये जीवन में बहुत अच्छे परिणाम आप लोगों को देता है और जीवन में तरक्की की ओर आगे लेकर जाता है। दोस्तों, काफ़ी खूबसूरत ये स्टोन को माना जाता है। काफ़ी डीप मतलब गहरी माइन के स्टोनों का प्रयोग तंत्र में किया जाता है। दोस्तों, ऐसी मालाएं आपने बहुत जगह देखी होंगी। ये ऐसे पीस होते हैं जो कि इंडिया में बहुत ही कम मिलते हैं। अगर मिलते हैं सही तरह से चैतन्य नहीं होते, क्योंकि बहुत सारे जगह पर लोग इसका शुद्धिकरण करना नहीं जानते हैं, इसका सिद्धिकरण करना नहीं जाते हैं। hakik तंत्र पुराना तंत्र होता है। केवल hakik patthar से ही जो नायाब ईरानी जो hakik patthar होते हैं, ईरान में दोस्तों तंत्र के जो रिलेटेड जो जितने भी तरह के क्रिस्टल्स होते हैं, स्टोन्स होते हैं, नग होते हैं, मणियाँ होती है, वहाँ पर बहुत अच्छी पाई जाती है। दोस्तों, जिस तरह से दूर नजफ़ ईरान का सबसे मुख्य और अच्छा पत्थर माना जाता है, उसी प्रकार से ये सुलेमानी हकीक वहाँ का बहुत नायाब पत्थर माना जाता है। ये माला बहुत खूबसूरत होती हैं और बहुत ही इसके अच्छे लाभ होते हैं। जीवन को उन्नति की ओर आगे बढ़ाए रखने के लिए इस माला का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, भैरव तंत्र से इसकी सिद्धि कर सकते हैं, लक्ष्मी शावर मंत्र से, लक्ष्मी तंत्र से इसकी sadhna करके जीवन में इनका प्रयोग कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि इस माला को चैंटिंग के लिए, मतलब मंत्र जाप के लिए बनाया गया है, जो कि कितनी दुर्लभ है और कितनी खूबसूरती से और मजबूती से इसको बनाया जाता है। इसको केवल काले आ, शुद्ध रेशम के जो आ, धागा होता है उसमें ही इसको गूंथा जाता है, इसको बनाया जाता है। आप रेशम की क्वालिटी भी देख सकते हैं, ये शुद्ध रेशम होता है। बहुत सारी जगह पर लोग इसको फैब्रिकेटेड जो चीज़ें होती हैं, जो नकली होता है या सूत होता है, उसमें इसको गठित कर लेते हैं, लेकिन इस तरह की माला का कोई भी फ़ायदा नहीं मिलता है। दोस्तों, अगर कोई भी वस्तु तंत्र में असली नहीं होगी, प्राण प्रतिष्ठित नहीं होगी, जागृत नहीं होगी, तो उसके आपको अच्छे और शुभ प्रभाव देखने नहीं मिलेंगे। अगर कोई भी वस्तु को मंत्र चैतन्य करेंगे, जागृत करेंगे, अभिमंत्रित करेंगे, तो उसके गुण बहुत ज़्यादा अच्छे निखर कर सामने आते हैं, जिसके फलस्वरूप आपके जीवन में आपको बहुत अच्छा लाभ देखने मिलता है और ऐसी वस्तुएं काम करती हैं।
दोस्तों, इन मालाओं से कई प्रकार की गुप्त सिद्धियां की जाती हैं। अगर जीवन में धन की बहुत कमी होती है, कहीं से भी दरिद्रता आपके यहाँ होती है या कई प्रकार के बिजनेस करने के बाद भी, धंधा करने के बाद भी आपको सफलता नहीं मिलती है, तो ऐसी परिस्थिति में शुद्ध और असली चैतन्य माला का आप प्रयोग कर सकते हैं, जिससे जीवन में बहुत अच्छे आपको लाभ देखने मिल सकते हैं। दोस्तों, ऐसी शुद्ध और चैतन्य माला आप अपने नाम पर अभिमंत्रित करके आप हम लोगों से प्राप्त कर सकते हैं, जो कि पूर्ण तरह शुद्ध और असली आपको प्रमाण के साथ ये मालाएं दी जाएंगी, जिसका जीवन में बहुत अच्छा असर आप लोगों के पड़ेगा और जीवन तरक्की की ओर आगे बढ़ेगा। दोस्तों, बहुत सारी जगह पर फैब्रिकेटेड मालाओं का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि चाइनीज़ होती हैं, प्लास्टिक की होती हैं, लेकिन इसके असली का प्रमाण आप देख लीजिएगा कि कितने अर्थ ग्रेविटी में ये पाई जाती है और किस प्रकार से इसका अच्छा आप लोगों को रिजल्ट मिलेगा। अगर माला असली होती है, शुद्ध होती है, तो ये माला बहुत अच्छी होती है। लगभग साढ़े तीन सौ से चार सौ कैरेट की ये माला होना चाहिए। अगर ये नकली माला होगी तो इसका वजन लगभग सौ कैरेट के अंदर होगा, क्योंकि जो सुलेमानी हकीक होता है या कोई भी नेचुरल स्टोन्स होता है, इसके स्टोन्स क्वालिटी में वजन होता है। अगर वजन सही होता है तो इसका प्रमाण होता है कि हाँ, ये जो स्टोन है काफ़ी अच्छा है और गुड क्वालिटी का स्टोन है। दोस्तों, तंत्र शास्त्र में पुराने समय से ही हकीक का प्रयोग कई तरह की सिद्धियों को पूरी करने के लिए और सिद्धियों में सफलता प्राप्त करने के लिए किया जाता था। सुलेमानी हकीक से कई प्रकार की गुप्त साधनाएं जैसे vashikaran, यक्षिणी, सम्मोहन, रतिप्रिय, परी sadhna या किसी भी प्रकार की चंडी या दक्षिण मार्ग की साधनाओं में सफलता प्राप्त करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, इसको पहनकर यदि कोई भी व्यापार आप करते हैं तो व्यापार में घाटा होना असंभव है, क्योंकि ये परिस्थिति को मजबूत करने के लिए और धन के मार्ग को खोलने के लिए काफ़ी उन्नत और कारगर मानी जाती है। सुलेमानी का प्रयोग पुराने समय से ही इस्लाम में भी किया जाता है और हिंदू शास्त्रों में भी इसका साफ-साफ वर्णन किया गया है। दोस्तों, शुद्धता का ध्यान रखते हुए असली माला यदि आप लोग अपने नाम से चैतन्य करा के प्राप्त करना चाहते हैं तो हमसे संपर्क कर सकते हैं। शुद्ध और असली चैतन्य माला आप लोगों को दी जाएगी, जिससे किसी भी प्रकार की sadhna में आप लोग सफलता प्राप्त कर सकते हैं या किसी भी प्रकार की जीवन के कष्टों को दूर कर सकते हैं। इस माला का प्रयोग कोई भी जातक कर सकता है, किसी भी राशि का व्यक्ति कर सकता है और कोई भी इसको धारण कर सकता है। इसके किसी भी प्रकार के कोई दुष्प्रभाव या किसी भी प्रकार के कोई नुकसान नहीं होते हैं। दोस्तों, चैतन्य माला बहुत खूबसूरत होती हैं। इनके बीट्स की क्वालिटी आप लोग देखकर अनुमान लगा सकते हैं कि ये कितनी अच्छी क्वालिटी की चमकदार और बेहद खूबसूरत ये मालाएं होती हैं। इसके कुछ जो स्टोन्स होते हैं ये काफ़ी डीप माइन के होते हैं, तो आप देख सकते हैं कि ये क्लियरली साफ-साफ ट्रांसपेरेंट दिखते हैं। इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी दिखती है, इसके रिजल्ट्स आप लोगों को बहुत अच्छे मिलेंगे। माला यदि शुद्ध होगी, असली होगी, तो जीवन में इसके लाभ अच्छे मिलेंगे। यदि किसी भी प्रकार से कोई आप नकली चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं तो इसका प्रभाव आपको तंत्र में कभी नहीं मिलता है। तो इन्हीं चीज़ों का विशेष ध्यान रख के इसको सिद्धि किया जाता है, अभिमंत्रित किया जाता है, गुणवत्ता का काफ़ी अच्छा ध्यान रखा जाता है, तंत्र में इसको विशेष माना जाता है और इस माला का प्रयोग कई तरह की सिद्धियों को प्राप्त करने के लिए भी किया जाता है। दोस्तों, ऐसी शुद्ध, असली और काफ़ी दुर्लभ आप माला हमसे प्राप्त कर सकते हैं जो कि संपूर्ण तरह से संपूर्ण संस्कार से चैतन्य करके आप लोगों को दी जाएगी। जय महाकाली मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब।